हिमाचल विधानसभा का बजट सत्र समाप्त हो गया है। इस सत्र में कुल 16 बैठकें हुई। 16 दिन तक चले बजट सत्र में 55 घंटे 32 मिनट तक कार्यवाही चली। 6 मार्च को मुख्यमंत्री ने सदन में बजट पेश किया। बजट अनुमानों पर चौंतीस सदस्यों ने चार दिन तक चर्चा की। 16 मार्च से बजट के अनुमान मांगों पर कटौती प्रस्ताव व चर्चा की गई। सत्र में 530 तारांकित और 218 अतारांकित प्रश्नों के उत्तर प्रस्तुत किए गए। दो दिन गैर सरकारी दिवस थे। इस दौरान पाँच सरकारी विधेयक पुनर्स्थापित किए गए। सत्र के दौरान कोरोना से बचने के लिए एहतियात के कई कदम उठाए गए। दोनों पक्षों में इस दौरान सार्थक चर्चा हुई। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि सत्र की शुरुआत गर्माहट के साथ हुई, लेकिन समाप्ति सौहार्दपूर्ण माहौल में हुई। सत्र में सार्थक चर्चा हुई है। इस सरकार का ये चौथा बजट था। कोविड के बावजूद अच्छा बजट पेश किया गया। ऐसा दौर किसी भी पूर्व मुख्यमंत्री के समय नहीं पैदा हुआ। बावजूद इसके अच्छा बजट पेश किया गया। मुख्यमंत्री ने कहा कि सुजान सिंह पठानिया व रामस्वरूप के रूप में प्रदेश को क्षति हुई है। उन्होंने कहा कि आगामी चार नगर निगमों व दो उपचुनाव में भाजपा जीतेगी। फतेहपुर व मंडी में भी एमपी के लिए चुनाव होंगे, जिसमें भाजपा जीतेगी। कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर सख्ती बढ़ाने को लेकर सीएम ने कहा कि डीसी, एसपी के साथ बैठक होगी, जिसमें स्थिति का जायजा लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि पर्यटन सीजन प्रभावित न हो, इसकी कोशिश की जाएगी। अगर परिस्थितियां बिगड़ती हैं तो तभी आगे लॉकडाउन जैसे बड़े निर्णय लिए जा सकते हैं। वहीं विपक्ष के नेता मुकेश अग्निहोत्री ने कहा कि बजट राशि का प्रयोग कर्मचारियों, पेंशनधारियों के लिए खर्च करें। शुरुआत में कांग्रेस के पाँच सदस्यों को बाहर किया गया था। विधानसभा विधायकों का क्षेत्र है, हमारा गतिरोध सरकार से है, संवैधानिक व्यवस्था से नहीं। कर्जे के कानून को पास करने के विपक्ष खिलाफ था, लेकिन सत्तारूढ़ दल ने संख्या बल के आधार पर इसे पास कर दिया। उन्होंने कहा कि सरकार कई महत्वपूर्ण विषयों पर लगे सवालों का जवाब देने में नाकाम रही है। प्रदेश के कर्मचारियों, एसएमसी टीचर्स, महंगाई, किसानों, बागवानों के मसले सदन से बाहर उठाए जाएंगे। आगामी नगर निगम चुनाव में कांग्रेस जीतेगी। आने वाला समय कांग्रेस का है, कांग्रेस की ही सरकार बनेगी। पीएलटीवी के लिए शिमला से पुष्पेंद्र की रिपोर्ट।